हेलो स्टूडेंट्स तो आज एक बहुत इंपॉर्टेंट ANNOUNCEMENT आपके सामने हम कर रहे हैं। जैसा कि अपने को सभी को पता है कि ट्वेल्थ के सीबीएसई और आरबीएसई के एग्ज़ाम कैंसिल हो चुके हैं। बहुत सारी जगहों पर अब टारगेट के बैचेज ओपन किए जा रहे हैं। बहुत सारे DS Science Academy के स्टूडेंट्स, आउटर स्टूडेंट्स जो DS Science Academy में नहीं पढ़ते थे, लगातार इंक्वायरीज कर रहे थे कि टारगेट बैचेज कब से शुरू किए जाएंगे। तो हमने उसकी डेट फाइनल कर दी है। हालांकि इसके पहले हमने ऐड के माध्यम से भी, सोशल मीडिया के माध्यम से ANNOUNCEMENT कर रखा है, लेकिन कुछ बच्चों तक नहीं पहुंच पाया होगा, इसलिए इस जानकारी को अपन एक बार फिर से शेयर कर रहे हैं कि नाइन्थ जून 2021 को हम टारगेट का फेज़ फर्स्ट बैच अनाउंस्ड कर रहे हैं, जो 21-22 सेशन के लिए रहेगा। इसमें हमने चीज़ों को इस तरह से प्लान किया है कि जो स्टूडेंट्स अभी जो जेई के अटैम्प्ट्स जो बाकी हैं, अगर वो उसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनको भी हेल्प मिल सकेगी, और जो स्टूडेंट्स 21-22 के जो नए पूरे सेशन की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, फुल ईयर कोर्स करना चाहते हैं, उनके लिए भी हमने बैच शुरू किया है। तो वो आपको वन टू वन हम उनकी इंक्वायरी दे रहे हैं उन बच्चों को कि हमने किस तरह इसको प्लान किया है। पूरे साल का जो कैलेंडर है वो हमने आपके ऐप में अपलोड कर लिया है। टेस्ट सीरीज़ का प्लान पूरा डाल दिया है, कोर्स किस तरीके से चलेगा और किस तरह कंप्लीट होगा। हमने इस टारगेट बैच को जब प्लान किया तो हमने ये तय किया है, जैसे DS Science Academy विगत वर्षों से ट्वेल्थ के साथ लगातार सिलेक्शन देने में मुझे ऐसा लगता है कि भारतवर्ष में एक अपनी बहुत अच्छी स्थिति बनाए हुए है, और ट्वेल्थ के साथ सिलेक्शन देने में यदि मैं कहूँ कि नंबर वन पोजीशन पर है तो इसमें भी कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी। ट्वेल्थ के साथ सिलेक्शन देना बहुत मुश्किल काम होता है और जितने स्टूडेंट्स के हिसाब से जो हम लोग सिलेक्शन देते हैं ये बहुत बड़ी बात है। तो अब हमने ये सोचा कि इसी सीरीज़ में जैसे टारगेट NEET को लेकर के जो एक स्थिति है आज अपने पूरे हिंदुस्तान में कि बच्चे दो साल, तीन साल, चार साल तैयारी करते हैं, तो हमने इस बैच को बनाते समय ये प्लान किया है कि टारगेट NEET में यदि बच्चा किसी कारणवश यदि इस NEET में सेलेक्ट नहीं होता है, आ, वो कॉन्फिडेंस उसका वहाँ पर बिगड़ जाता है, तबीयत ख़राब हो जाती है, सारी पूरी पूरी प्रिपरेशन होने के बावजूद यदि कोई ऐसी बात होती है और बच्चा मजबूरन कहें आप, या उसे एक छोटा सा और पुशअप की ज़रूरत है और वो फिर जा कर के वो निकलने की सिचुएशन में है NEET को ख़ास तौर से, तो उसे एक साल ही लगे, बस उससे ज़्यादा उसे अटैम्प्ट की ज़रूरत ना पड़े। तो इस तरह के हम लोग टारगेट लेकर के जो है कह सकते हैं इस बैच को शुरू कर रहे हैं। बहुत अच्छी टीम हमारे पास है। इसका एक बहुत बड़ा कारण यह भी है कि जब टीम अपने पास बहुत अच्छी हो तो फिर टारगेट बैच पढ़ाने में जो एक कॉन्फिडेंस रहता है उसकी बात ही कुछ और रहती है। तो मैं अपनी टीम के बारे में भी बता देना चाहता हूँ। जैसे टारगेट बैच में फिजिक्स के तौर पर मैं स्वयं अपनी क्लासेस लेना चाहूँगा। हमारे साथ में जुड़ेंगे PN sir, Siddharth sir, Shivshankar sir और जो है इन सभी लोगों का जो भी थोड़ा सा शॉर्ट इंट्रोडक्शन है वो मैं बताते हुए चलूँगा।
शिवशंकर सर के पास बहुत अच्छा लगभग 10 से 11 साल तो आकाश का और ओवरऑल 20 इयर्स के आसपास का उनके पास अनुभव है, उनका साथ मिलेगा। पीएन सर फिजिक्स में बहुत अच्छे तरीके से फिजिक्स को डील करते हैं। सिद्धार्थ सर के पास एक बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है, बहुत अच्छे अच्छे रिनॉर्ड इंस्टीट्यूट में उन्होंने पढ़ाया हुआ है। और मैं खुद इन बैचेज को बहुत स्पेशली मतलब फोकस करते हुए मैं इन बैचेज को पढ़ाना चाहूँगा। केमिस्ट्री में हमारे साथ में इंडिया लेवल की एक बहुत बड़ी फैकल्टी जुड़े हैं अजनीश सर सर जो कि मतलब हमें लगता है कि केमिस्ट्री में एक बहुत बड़ा नाम है। जाने कितने स्टूडेंट्स उनसे पढ़कर इंजीनियर और डॉक्टर बने। हम काफ़ी दिनों से उनसे संपर्क में थे और लगातार DS Science Academy का हमेशा से जैसा एक उसूल रहा है कि हमेशा बेस्ट फैकल्टी टीम को ही लेकर के बच्चों के साथ बच्चों के साथ न्यायपूर्ण रहे हैं। उसी एक परंपरा को जारी रखते हुए हम हमेशा अच्छी फैकल्टीज़ को जोड़ने का हमेशा प्रयास करते रहते हैं और उसी क्रम में हमने अजनीश सर को जोड़ा है। मनोज सर केमिस्ट्री में जो कि HOD of the chemistry department हैं, हमारे साथ एक बहुत मजबूत कड़ी के रूप में हैं। रविंदर सर को भी हमने जोड़ा है जिन्होंने न्यूक्लियस में बहुत अच्छी सेवाएँ दी हैं। सौरभ सर केमिस्ट्री में बहुत अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूट में उन्होंने पढ़ाया हुआ है। मैथ्स में जैसा कि आप सभी जानते हैं अतुल सर हमारे साथ हैं और मैथ्स में जब अतुल सर का नाम आता है तो हमें लगता है कि हाँ मैथ्स अपने आप में कंप्लीट है। तेजपाल सर अतुल सर का साथ देते हैं और ये TARGET BATCH में ये कह सकते हैं कि आ, शायद आ, इतनी बड़ी फैकल्टी एक इंस्टीट्यूट में एक इंस्टीट्यूट में मिल पाए ये बहुत बड़ी बात है। और जो सबसे बड़ी बात है मैथमेटिक्स में कि हमारे director sir Umesh Sharma sir स्वयं जो है मैथ्स की क्लासेस लेते हैं। बच्चों के कोई भी पॉइंट्स वीक ना रह जाएं, कहीं एवरेज बच्चा कोई चीज़ पूछने में किसी तरह का संकोच ना रह जाए, वो सारी चीज़ें कवर करने में हम कोई कमी कसर नहीं छोड़ते हैं। बायोलॉजी में जैसा कि आपने हमारे एक यूट्यूब में एक फैकल्टी इंट्रोडक्शन का वीडियो है, उसमें साथ आपने सभी फैकल्टीज़ के इंट्रोडक्शन सुने होंगे। तो डॉक्टर पी एस वालिया साहब हैं जो बहुत अनुभव लेकर के DS Science Academy में हमारे साथ जुड़े हुए हैं। उसी तरह एक हमारे हमारे साथ जो है बॉटनी के एक बहुत एक्सपर्ट फैकल्टी धाकड़ साहब हैं और शक्ति सर हैं जो जूलॉजी देखते हैं। ये पूरी टीम हमारे साथ है और हमने तय किया है कि हम TARGET BATCH को बहुत अच्छे से चलाएं। पिछले साल भी हमने TARGET BATCH चलाया है, हालांकि अभी इस तरह का कोई ANNOUNCEMENT करना उतना उचित नहीं होगा, लेकिन हमें ये संभावना है कि हम बहुत अच्छे मार्क्स ऑब्टेन करवाने वाले हैं। एक दो चीज़ें ज़रूर आज के इस वीडियो में मैं पर्सनल तौर पर रखना चाहूँगा, या यूँ माने कि बच्चों के लिए भी हेल्पफुल हैं, गार्जियंस के लिए भी हेल्पफुल हैं। गार्जियंस कई बार अपने बच्चों का एडमिशन जब किसी संस्था में कराता है तो बहुत सोच समझ के कराता है, बहुत इंक्वायरीज करता है और उसका विशेष कर इस तरह का ध्यान होता है कि वहाँ पर अच्छी फैकल्टीज़ हैं कि नहीं है।
वो इतना सब कुछ मेहनत करने के बाद एक संस्था में जब एडमिशन कराता है तो श्योर हो जाता है कि फैकल्टीज अच्छी हैं तो ठीक है, संस्था अच्छी है। वहीं पर जब उसे इस तरीके की चीज़ें सुनने को मिलती हैं कि भाई अच्छी फैकल्टीज वहाँ से बीच में स्विच ओवर करी, तो बड़ा उसे धोखा होता है उसके साथ, उस बच्चे के साथ, उस संस्था के अभिभावक, बच्चों के अभिभावकों के साथ, उस संस्था के साथ। तो अभी कुछ दिनों पहले से जैसा कि मैंने कुछ मार्केट के द्वारा, कुछ बच्चों के द्वारा, कुछ ऐसे आ, लोगों के द्वारा हमने जो कुछ भ्रम ऐसे जो फैलाए गए मार्केट में वो हमने सुने, और वो दो तरह के भ्रम आए हमारे सामने। तो हमने कहा मैं अपने बच्चों को, अपने अभिभावकों को बताना उचित समझता हूँ। तो उनमें से एक जो भ्रम फैलाया गया कि इलेवेंथ में जो है बेस्ट फैकल्टी टीम नहीं पढ़ाती है, या कई संस्थाओं में ऐसा हालांकि होता होगा, लेकिन मैं ऐसा मानता हूँ कि इलेवेंथ में बेस्ट फैकल्टी टीम का उतरना बहुत ज़रूरी है, वरना ट्वेल्थ के साथ सिलेक्शन हो ही नहीं सकता। तो ये चीज़ बड़ी बेसिक सी है कि जब DS Science Academy ट्वेल्थ के साथ सबसे ज़्यादा अच्छे सिलेक्शन देता है तो ऐसा तभी संभव हो पाता है जब इलेवेंथ में हम लोग पूरी तरह मेहनत करते हैं। तो यहाँ बिल्कुल हमारे सभी स्टूडेंट्स को, सभी अभिभावकों को मैं श्योर करता हूँ कि इलेवेंथ में हम सभी लोग पढ़ाते हैं। अभी पिछला साल भी हमने इलेवेंथ पूरा बैच पढ़ाया, एट्टी नाइन्टी परसेंट मैंने कोर्स पूरा खुद कराया है। हमारे साथ हमारा ज़रूर पी एन सर ने दिया, शिवशंकर सर ने दिया, सिद्धार्थ सर ने दिया, और ये सभी लोग बहुत अनुभवी लोग हैं। लेकिन ऐसा नहीं था कि उसमें हम अपनी जो TARGET BATCH की या जो भी सभी लोग, पहली बात तो हमारे यहाँ जितनी भी फैकल्टीज हैं वो सबके सब टॉप फैकल्टीज हैं, तो हम में से कोई भी उतरता है, लेकिन हम ऐसा होने नहीं देना चाहते हैं कि किसी भी फैकल्टी का अनुभव किसी बच्चे को ना मिले। तो हम लोग कोर्स को डिवाइड कर लेते हैं और हमारा सभी का प्रेजेंट होना ज़रूरी है। यहाँ कहना ये बिल्कुल ठीक नहीं है कि केवल मैं पढ़ाऊँ तो ही सबसे बेस्ट है, और यह कहना भी ठीक नहीं कि कोई और सर पढ़ाएँ तो ही बेस्ट है। हम तो चाहते हैं कि संस्था की जितनी भी टॉप लेयर की तीन चार फैकल्टीज होती हैं जो टॉप लेयर में रहती हैं, सभी बारी बारी से अपने बच्चों को पढ़ाएँ ताकि सभी के अनुभव, ट्रिक्स सभी बच्चों को मिल पाए, और यही हमने रखा है। आ, हमारे भी सभी स्टूडेंट्स इस बात को सुन रहे होंगे। और हमने जैसा कि अभी इस बार ये भी प्लान किया कि ट्वेल्थ के साथ हमने इलेवेंथ को पूरी तरह रिवाइज करने को बोला है, और अभी आप सभी के ऐप में ये चीज़ अपलोड हो गई है कि हम ट्वेल्थ के साथ किस तरह इलेवेंथ को रिवाइज कर रहे हैं। वहाँ हमने ये भी कहा है कि जो चीज़ जैसे हमने पढ़ाई है तो वो किसी और सर के द्वारा रिवाइज करने का हमने सिस्टम बनाया, और जो चीज़ हमने नहीं पढ़ाई है वो हम रिवाइज कराएं। ऐसे करके हमने सभी सब्जेक्ट्स में ऐसे ही प्लान किया है चीज़ों को, ताकि बच्चा इलेवेंथ का पूरा कोर्स बहुत अच्छे से कंप्लीट कर सके। तो एक तो ये जो भ्रम है ये बिल्कुल दिमाग से ऐसा निकाल दें कि इलेवेंथ के बच्चों को हम लोग किसी भी तरीके से सीरियस होकर के नहीं पढ़ाएंगे या कोई कमी छोड़ेंगे। हमारे लिए मुख्य बैच होता है और हम उसमें सबसे ज़्यादा मेहनत करते हैं। दूसरी एक जो भ्रम की बात कई संस्थाओं के द्वारा या कई लोगों के द्वारा या मार्केट में किसी तरह के र्यूमर के रूप में फैली कि मेरे द्वारा या हमारे किसी फैकल्टी को किसी और इंस्टीट्यूट में जाने की संभावना जो बन रही है या ऐसा हो सकता है। यहाँ मैं बहुत क्लियरली बता दूँ, मेरे अपने 14-15 साल के अनुभवों में मैंने चार पाँच इंस्टीट्यूट में ही काम किया है और मेरे संस्कार ऐसे हैं और मुझे ऐसा लगता है कि मैंने जो एजुकेशन ली है उस हिसाब से और मेरी इतनी समझ है कि आप जब इलेवेंथ के बच्चों को पढ़ाते हैं, इलेवेंथ के बच्चों के साथ यदि आपने ट्वेल्थ में उनका साथ नहीं दिया तो एक टीचर के द्वारा जितना बड़ा पाप हो सकता है शायद वो इस जन्म में इसकी पूर्ति नहीं कर सकता। तो मुझे ऐसा लगता है कि मेरे लिए जो सबसे बड़ी चीज़ है वो है कि आज जिन बच्चों को मैंने इलेवेंथ में पढ़ाया है, मैं इनका ट्वेल्थ में पूरा साथ दूं, इन्हें सेलेक्ट कराऊं, ये सबसे पहला उद्देश्य मेरा होना चाहिए। और हम सभी फैकल्टीज़ का यही उद्देश्य है, तभी हम एक पारी खेल पाते हैं। एक पारी जिन बच्चों को हम इलेवेंथ से लेकर चलते हैं और ट्वेल्थ तक उन्हें ले जा कर के सेलेक्ट कराते हैं। तो सबसे मुख्य बात तो ये है। दूसरी बात है कि इससे पहले जिस भी संस्था में मैंने काम किया तो मैं आपको बताऊं कि लगभग एक साल के शॉर्ट टाइम को अगर हटा दिया जाए तो लगभग 9 से 10 साल लगातार मैंने उस संस्था में काम किया। मेरे पास तब भी, मेरे पास तो क्या सभी फैकल्टीज़ के पास थोड़ा बहुत प्लस माइनस में ऑफर्स आते रहते हैं, थोड़े बहुत पैसों को लेकर के, थोड़ी स्टेबिलिटी को लेकर के अलग अलग तरह के प्रलोभन दिए जाते हैं, अवसर भी कह सकते हैं आप, दिए गए। नो डाउट कि हमारे पास भी आए होंगे, लेकिन ये बिल्कुल ही गलत होता है कि आप किसी शहर में रह रहे हैं और वहीं के पास के किसी संस्था में आप ज्वाइन करें। ये कहीं ना कहीं आपकी सोच, आपकी काबिलियत पर प्रश्न चिन्ह है। मैंने अपने पूरे जीवन काल में, मैं जिस शहर में मैंने काम किया, ज़रूर मैंने काम किया, मैंने चंडीगढ़ काम किया, साउथ में काम किया, दिल्ली मुंबई काम किया और आ, सीकर काम किया और आज मैं गंगापुर सिटी में काम कर रहा हूँ। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आप जब तक चार पाँच सौ पाँच सौ किलोमीटर की डिस्टेंस में, तीन सौ किलोमीटर की डिस्टेंस में ही मैंने काम किया, इससे ज़्यादा ही काम किया है, ताकि हमारे द्वारा पढ़ाए हुए बच्चों को किसी भी तरह का भ्रम ना हो, संस्थाएं इसका नाजायज़ फ़ायदा ना उठा सकें। तो इस तरह के भ्रम पूरी तरह गलत हैं, ये है बिल्कुल संभव नहीं है। और मेरा जो पर्सनल एक सिद्धांत है मैं आपको बता दूं, जब मैं कोई संस्था ज्वाइन करता हूं तो पहली बात तो मैं उसमें एज एन एम्प्लॉई अपने आप को नहीं मानता हूं और मैं उस संस्था में एज एन एम्प्लॉई काम नहीं करता हूं। मैं इस तरह काम करता हूं कि मैं हूं तो उस संस्था को कोई हरा नहीं सकता है, क्योंकि मेहनत में बहुत दम होती है। आज मैं लगभग तीन चार बजे सोता हूँ, सुबह मुझे आठ नौ बजे इंस्टीट्यूट पहुँचना होता है। मुझे नहीं कोई कहता है कि आप इतना मेहनत करो जगो, बस मैं अपने बच्चों के लिए मेहनत करता हूँ और वो करता रहूँगा। मैं अपने बच्चों को ना हारने दूंगा, ना अपनी संस्था को हारने दूंगा, ना अपने पूरे स्टाफ को हारने दूंगा। हाँ, मुझे ये इस बात का गर्व है कि मैं इतनी बड़ी बड़ी फैकल्टीज़ के साथ काम कर रहा हूँ। ठीक है, मेरी भी अप, मेरे पास भी अपना एक एक्सपीरियंस है चौदह पंद्रह सालों का इस फील्ड में, लेकिन आज भी DS Science Academy के पास जितनी बड़ी बड़ी फैकल्टीज़ हैं, मुझे बहुत गर्व महसूस होता है। अतुल सर जैसे मैथमेटिशियन, इतनी इतनी अच्छी मैथ्स जानने वाले इंसान के साथ मैं काम कर रहा हूँ। डॉक्टर पी एस वालिया साहब बॉटनी में मतलब इतना लंबा उन्होंने अनुभव लिया है, इतना एक्सपीरियंस उनके साथ जब मैं बैठता हूँ और काम करता हूँ मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो जो एक बड़ी चीज़ है कि DS Science Academy में सभी लोग बहुत बहुत शानदार हैं, बहुत शानदार हैं। ऐसी टीम बनाना इतना आसान नहीं होता है। मुझे ऐसा लगता है कि आज DS Science Academy के डायरेक्टर श्रीमान उमेश शर्मा सर को मैं तहे दिल से धन्यवाद देना चाहता हूँ कि वो इतनी बड़ी टीम को इतने इतने पावर के साथ, इतने इतने प्यार से अपने साथ रखे हुए हैं और बच्चों के साथ न्याय कर रहे हैं। तो आप सभी बच्चों से मेरा साफ-साफ कहना है तो आपको परेशान नहीं होना है। टारगेट बैचेज जितने भी ओपन हो रहे हैं नाइन्थ ऑफ जून को फेज़ फर्स्ट में, उन सभी बैचेज में हम सभी की क्लासेस लगेंगी, हम सभी की पूरी जिम्मेदारी होगी, हम तैयार करेंगे आप लोगों को, आपके साथ कोई अन्याय नहीं होगा। हम आपकी कैपेसिटी से आपको बेहतर रिजल्ट दिलाने की क्षमता रखते हैं, इतना मैं चैलेंज के साथ कहता हूँ। बाकी आप सभी लोग पढ़िए, आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, best of luck.